सपनों के शहर मुंबई में मनराज ग्रुप पेश करता है मनराज व्यू, जो शहर के बीचों बीच एक घर खरीदने का मौका दे रहा है। आपके बजट के अनुकूल शानदार 1 BHK और 10 मंजिला टॉवर और कीमत सिर्फ 75 लाख रुपए। और यह सब उपलब्ध है Kurla Andheri road, Sakinaka metro station और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के नजदीक। मनराज व्यू में घर होना यानी आराम और सुविधा का पूरा आनंद। जल्दी करें, अनुकूल बजट में ऑफर केवल सीमित अवधि के लिए। PM Awas Yojana और लोन सुविधा भी उपलब्ध, शर्तें लागू।
DRV news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सलमान और आज हम बात करेंगे एक ऐसे विषय पर जो बड़ा ही नाजुक है, जिस पर अगर चर्चा की जाए तो काफ़ी कुछ बातें निकल कर सामने आएंगी, कई चेहरे सामने आएंगे, कई लोगों की नीतियां भी सामने आ सकती हैं। हम बात कर रहे हैं पूर्व मुख्यमंत्री Kalyan Singh के निधन की। Kalyan Singh का निधन पिछले दिनों हुआ। ये एक अपने आप में भारतीय जनता पार्टी और Kalyan Singh के परिवार के लिए दुख की बात है, इससे किसी को इनकार नहीं। लेकिन एक बात, जब Kalyan Singh जी का निधन हुआ, वो एक तरह से नायक बनकर उभरे थे बाबरी विध्वंस के। बाबरी विध्वंस का पूरी तरह से उन्हें नायक घोषित कर दिया गया था। आने वाले दिनों में ये माना जा रहा था कि बीजेपी की पूरी आक्रामक टीम एक तरह से Kalyan Singh के इशारे पर चलेगी। बाबरी विध्वंस के वक्त उन्होंने जब इस्तीफा दिया था तो हीरो बनकर उभरे थे। भारतीय जनता पार्टी, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल और अन्य इस तरह के जितने उनके साथी दल थे, सभी ने Kalyan Singh की प्रशंसा की थी। ये और बात है कि उस आग का आज तक खामियाजा पूरा देश भुगत रहा है। बहुत ही अच्छे तरीके से सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद मामला तय हो पाया है, लेकिन Kalyan Singh के और उस कार्यकाल के दौरान जो कुछ हुआ, इस पर अब टिप्पणी करना इसलिए उचित नहीं क्योंकि Kalyan Singh जी हमारे बीच नहीं हैं। किसी मृत व्यक्ति के ऊपर यह टिप्पणी नहीं है, Kalyan Singh जी के ऊपर तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन Kalyan Singh जी की मौत के बाद भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, विशेषकर नड्डा जी ने, जिस तरह राष्ट्रीय ध्वज के ऊपर भारतीय जनता पार्टी का ध्वज रखकर एक तरह का एक ऐसा कार्य किया है जिस पर चारों तरफ एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के पक्ष में और एक बहस चली है। इस बहस में क्या है? बहस इस बात पर है कि तिरंगे के ऊपर भारतीय जनता पार्टी का झंडा रखना कितना उचित है। Kalyan Singh जी पूर्व मुख्यमंत्री थे, गवर्नर रहे हैं। तिरंगे के साथ उनका सम्मान, तिरंगे में उनके शव को लपेटा जाना एक सम्मान की बात है। ये सम्मान उन्हें मिलना चाहिए, इससे किसी को इनकार नहीं है। लेकिन kalyan singh जी अब हमारे बीच नहीं है। सारा कुछ देखरेख भारतीय जनता पार्टी के नेता कर रहे हैं। वो पार्टी जो हमेशा कहती रही है देश पहले और पार्टी बाद में, उस पार्टी ने देश के तिरंगे के ऊपर अपने झंडे को रखने की मंशा जाहिर कर क्या यह आभास देने की कोशिश की है कि देश पूरी तरह से अब भाजपा में हो गया है? तिरंगे का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान, ये एक तरह का नारा दिया जाता रहा है हमेशा, और इस पर अनेक लोग कई न कई तरह की बातें करते रहते हैं। कहने को ये कहा जा रहा है कि kalyan singh की इच्छा थी कि उनके शव को भारतीय जनता पार्टी के झंडे में लपेटा जाए। बिल्कुल लपेटा जाना चाहिए, kalyan singh जी की इच्छा थी। kalyan singh की इच्छा ये भी थी कि उनके जो झंडा भारतीय जनता पार्टी का उन्होंने इतने साल सेवा की है, अंतिम समय में उस झंडे से लिपट कर जाएं। ये उनका भारतीय जनता पार्टी के प्रति प्रेम दर्शाता है। हालांकि वो भारतीय जनता पार्टी छोड़कर एक बार गए थे, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से तंग आकर फिर लौट आए और उसी में रम गए, ये अलग बात है। लेकिन तिरंगे के साथ ये एक अलग विषय भी है। इसमें कहते हैं कि भारतीय झंडा संहिता जो 2002 के अनुसार ये कहा जाता है कि तिरंगे का इस्तेमाल आम लोगों के अंतिम संस्कार के लिए नहीं किया जा सकता। तिरंगे का इस्तेमाल सिर्फ उन लोगों के अंतिम संस्कार के लिए ही किया जा सकता है जिन्हें राष्ट्रीय सम्मान दिया जा रहा हो, जैसे कोई शहीद के अंतिम संस्कार में हो या फिर किसी राजनेता के अंतिम संस्कार में, या फिर राज्य किसी को विशेष तरीके से सम्मानित करना चाहे, जैसे अभी पिछले दिनों दिलीप कुमार साहब का हुआ था। वो पद्मश्री थे, पद्म भूषण थे और राज्यसभा सदस्य भी रह चुके थे। इस तरह एक गाइडलाइंस जारी होती हैं, लेकिन क्योंकि झंडे का इस्तेमाल किसी पोशाक पे नहीं हो सकता, वर्दी में नहीं हो सकता, नहीं तकिए, रुमाल, नैपकिन पर इसे छापा जा सकता है। झंडे पर कुछ लिखा भी नहीं जा सकता। झंडे पर लिखने के लिए एक तरह का पूरी तरह से पाबंदी है। तिरंगे का एक सम्मान है। झंडे का इस्तेमाल किसी स्मारक या प्रतिमा को ढकने के लिए भी नहीं किया जा सकता। तिरंगे को किसी गाड़ी, रेलगाड़ी, नाव या प्लेन के अगल बगल या पीछे से ढकने के लिए भी नहीं किया जा सकता।
भारतीय झंडा संहिता 2002 के मुताबिक अगर कोई भी व्यक्ति तिरंगे का अपमान करता है, उसे जलाता है, गंदा करता है या किसी भी तरह से नुकसान पहुंचाता है तो उसे 3 साल की कैद, जुर्माना या फिर दोनों सजा हो सकती है। लेकिन संविधान और कानून के जानकार बताते हैं कि ध्वज संहिता के 5वें प्रावधान में सम्मानित हस्ती और शहीद सैनिकों के पार्थिव शरीर पर राष्ट्रध्वज लपेटने की बात तो कही गई है, लेकिन उस समय तिरंगे के ऊपर क्या हो या ना हो इसका कोई जिक्र नहीं मिलता। ऐसे विशेषज्ञ बताते हैं कि राष्ट्रध्वज संहिता के नियम 2.2 के 8वें प्रावधान में ये ज़रूर कहा गया है कि ध्वज फहराते हुए ध्वज दंड पर तिरंगे के ऊपर या बराबर कोई और ध्वजा, पताका या फूल माला नहीं होनी चाहिए। इतना स्पष्ट बता देने के बाद भी भले ही एक व्यक्ति, एक शव, मुख्यमंत्री का शव है, उनके शव पर इस तरह से झंडे पर तिरंगा रखने के बाद उस पर भारतीय जनता पार्टी का झंडा रखना, ये अपने आप में ये दर्शाता है कि तिरंगे का सम्मान नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ क्योंकि अगर चाहते तो तिरंगे में उससे पहले, तिरंगे लपेटने से पहले ही kalyan singh के शव को भारतीय जनता पार्टी के झंडे से लपेटकर उनके कार्यकर्ताओं को और उनके चाहने वालों को, उत्तर प्रदेश की जनता को दर्शन करा दिया जाता, या फिर उसके बाद तिरंगा उसके ऊपर रखा जाता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुआ ये कि तिरंगे के ऊपर भारतीय जनता पार्टी का झंडा रखा गया। अगर इसी कार्य को कोई अन्य करता तो क्या भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता खुश होते? अब तक तो ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं, बरसात हो गई होती, देशद्रोही तक साबित कर दिया गया होता। लेकिन चूं तक नहीं निकल रही है किसी की। कांग्रेस के नेता कह रहे हैं, समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं, अन्य पार्टी के नेता इस बात पर अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं। रेफरेंस के लिए कांग्रेस के भी एक पूर्व सभापति गोवा के फर्नांडिस जी थी, उनकी शव यात्रा पर तिरंगे के ऊपर कांग्रेस के झंडे रखने का मामला सामने लाया गया। अगर ये गलत है तो वो भी गलत है, वो गलत था तो क्या ये सही हो जाएगा? अगर वो गलत है तो ये भी गलत है, ये गलत है तो वो भी गलत था। जो गलत है उसे गलत कहना सीखना होगा। कांग्रेस के नेताओं को भी नहीं भूलना चाहिए कि अगर ऐसा उन्होंने किया है तो उन्हें कोई अधिकार नहीं बनता कि आज kalyan singh जी की शव पर रखे गए तिरंगे के ऊपर के झंडे पर कोई टिप्पणी करे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को भी फिर कोई अधिकार नहीं बनता कि अपनी गलती छुपाने के लिए कांग्रेस के उस पुराने कृत्य को सामने लाएं।
जो सच है सच है, जो झूठ है वो झूठ है, जो गलत है वो गलत है। और गलत का साथ देना, गलत का साथ देना गलती करना माना जाएगा। ये गलती कांग्रेस ने अगर की थी तो भारतीय जनता पार्टी ने भी की है और भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष नड्डा जी ने की है, इसलिए ये गलती बड़ी मानी जाएगी। आप तकनीकी रूप से उसे कह सकते हैं कि कहीं स्पष्ट नहीं लिखा है, लेकिन नैतिकता आपको कहीं तो झकझोरती होगी, या फिर आप मान लें कि तिरंगे का सम्मान आप सिर्फ संवैधानिक तरीके से करते हैं, आपको सम्मान नहीं है। इसी सम्मान के लिए आपने वर्षों तिरंगा फहराया तक नहीं था। ठीक है, चलता है, विरोध है, विरोध की राजनीति है, लोग विरोध करेंगे, लेकिन ये सोचना कि तिरंगे का अपमान न होने पाए हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य है और उस कर्तव्य से जो भी पीछे हटेगा उस पर सवालिया निशान लगेंगे। हो सकता है भावावेश में, भावनावश और किसी जानबूझकर नहीं, ऐसे ही रख दिया गया, लेकिन इतनी समझ तो एक अदना सा पत्रकार क्या भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं को, राष्ट्रीय नेताओं को ये सीख दे सकता है? उन्हें तो खुद इतनी समझ होनी चाहिए। लोग उनसे सीखते हैं, बड़े नेताओं से सीखा जाता है, देखा जाता है, समझा जाता है। राजनीति का उन्हें ज्ञान है, संविधान का उन्हें ज्ञान है, लेकिन ऐसा न करते हुए राष्ट्रीय ध्वज का ये आम लोगों की भावना है कि राष्ट्रीय ध्वज का अपमान हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं को आकर कुतर्क नहीं, कुतर्क नहीं, कुतर्क से नहीं, तर्क रखें। किसी तरह के कुतर्क की कोई गुंजाइश नहीं है। Kalyan Singh जी बड़े नेता थे, Kalyan Singh जी को बड़ा नेता माना जाना चाहिए। Kalyan Singh जी का इसमें कोई रोल नहीं है, वो अब हमारे बीच नहीं है। उनके परिजनों के लिए संवेदनाएं व्यक्त की जा सकती हैं, उनके लिए सम्मान व्यक्त किया जा सकता है। राष्ट्रीय ध्वज उनके शव पर रखा जाना उनके सम्मान का, उनके लिए सम्मान देने का एक चरम है, लेकिन उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी के झंडे को रख देना, ये अगर Kalyan Singh होते तो शायद उन्हें भी पसंद ना आता। ये एक सवाल है आप लोगों के लिए, क्या ऐसा करना भारतीय जनता पार्टी के लिए उचित है, जो एक राष्ट्र एक देश, राष्ट्र पहले पार्टी बाद में का नारा देती है, लेकिन कृत्यों से कहीं कहीं उस पर सवालिया निशान लगते हैं। ये अहंकार छोड़कर उसे समझना होगा कि राजनीति और चीज़ है, भावनाएं और चीज़ हैं, देश का तिरंगा और चीज़ है।
बार बार कह रहे हैं कि अगर यही कृत्य किसी और ने किया होता तो अब तक हंगामा मच जाता और सबको देशद्रोही का सर्टिफिकेट दे दिया जाता और न जाने किस किस बॉर्डर पर किस किस देश जाने को कह दिया जाता। लेकिन इस पर आश्चर्यजनक चुप्पी ये बताती है कि अपनी गलतियां मानने से भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता या छोटे कार्यकर्ता परहेज करते हैं। ये इस देश के लिए भी ठीक नहीं है, उस पार्टी के लिए भी ठीक नहीं है और समाज के लिए भी ठीक नहीं है। ये एक सवाल हम आपके सामने छोड़कर जाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का ये कृत्य कितना सही था, कितना गलत। नड्डा जी ने जो किया, भारतीय जनता पार्टी ने जो किया, कितना सही था, कितना गलत। आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा, इस पर आपकी टिप्पणी आप हमें ज़रूर लिखें। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट ज़रूर लिखें कि आपको आपकी भावनाएं तिरंगे के ऊपर किसी पार्टी के झंडे रखे जाने से आहत हुई हैं या आप बहुत खुश हुए हैं। जो भी हो, आप अपनी टिप्पणियां, आपका स्वागत है। फ़िलहाल वक्त तो चला आप सभी से विदा लेने का। सलमान को, DRV news की पूरी टीम को और हम सबको एक सद्बुद्धि के साथ इजाज़त दीजिए कि आने वाले दिनों में हम तिरंगे के सम्मान के साथ किसी तरह का खिलवाड़ पसंद नहीं करेंगे। ये देश हम सब का है, इसके सम्मान को बनाए रखना हम सब की जिम्मेदारी है और इस सम्मान पर कहीं से कहीं तक आँच नहीं आने दी जाएगी, क्योंकि इसी तिरंगे के सम्मान के लिए लाखों शहीदों ने अपनी कुर्बानियां दी हैं, तब देश आज़ाद हुआ है और ये तिरंगा लोगों के जहन पर छाया हुआ है और लोगों के सम्मान का प्रतीक है। जय हिंद।